पूरी दुनिया में जिस्म का धंधा आज भी फल फूल रहा है। भारत में भी ऐसी कई नामचीन जगह है जहां वेश्यावृत्ति का कारोबार खुल्लम खुल्ला चलता है। लेकिन आज हम आपको बताने वाले हैं मध्य प्रदेश के टॉप टेन रेड लाइट areas के बारे में, जहां चल रहे इस अवैध धंधे में देश के अलग अलग इलाकों से बहला फुसला कर लाई लड़कियों से सेक्स रैकेट चलवाया जाता है। नंबर एक पर आता है जबलपुर गुलंदी बाजार का लकड़गंज। जबलपुर लकड़गंज में यहाँ मुजरे आदि का आयोजन भी होता है। शाम होते ही यहाँ की रात रंगीन होने लगती है। इस इलाके में देर रात तक लोगों की भीड़ जमा रहती है। नंबर दो, ग्वालियर का रेशमपुरा। ग्वालियर का रेशमपुरा ये देह व्यापार के लिए देश भर में बदनाम है। यहाँ कॉल गर्ल्स के साथ विदेशी मॉडल भी इस धंधे में लिप्त होती है। अब यहाँ इंटरनेट के जरिए इस काले धंधे को अंजाम दिया जाता है। नंबर तीन, शिवपुरी। लगभग सौ साल से बेड़िया जाति की युवतियां देह व्यापार में शामिल है। इस स्थान पर कई बार लूटपाट की घटनाएं भी सामने आई है। कहा जाता है कि इस इलाके से गुजरने वालों को ये लड़कियां रोक लेती है। नंबर चार, Badnampur red light area. Morena road पर स्थित पुरानी छावनी थाना क्षेत्र का बदनामपुर देह व्यापार के लिए बदनाम है। यहाँ ह्यूमन ट्रैफिकिंग के कई मामले आए हैं, जिससे आए दिन पुलिस की कार्रवाई होती रहती है। वहीं नंबर पाँच पर आता है नीमच मंदसौर सड़क। मंदसौर के नीमच मंदसौर सड़क किनारे देह व्यापार बड़ी मात्रा में होता है। यहाँ इनका अच्छा खासा नेटवर्क फैला हुआ है। बताया जाता है कि यहाँ बाछड़ा समाज के लोग सदियों से ये धंधा कर रहे हैं। नंबर छः पर आता है भोपाल का अशोका गार्डन। राजधानी भोपाल के अशोका गार्डन एरिया को भी रेड लाइट एरिया के बारे में जाना जाता है। शाम ढलने के बाद यहाँ की गलियों में कई ऐसे लोग मिल जाते हैं जो इस धंधे में लिप्त होते हैं। नंबर सात पर आता है इंदौर का रेड लाइट एरिया। इंदौर में देह व्यापार के लिए कांच मंदिर का इलाका जाना जाता है। हालांकि इसके अलावा भी शहर की बड़ी और फेमस जगहों में दलालों का नेटवर्क फैला हुआ है, जिस पर समय-समय पर कार्रवाई की खबरें भी आती रहती हैं। नंबर आठ पर आता है पन्ना का देवेंद्र नगर। हीरो की नगरी पन्ना में देवेंद्र नगर नाम का स्थान है, जो इलाके में रेड लाइट के नाम से मशहूर है। यहाँ कई बार पुलिस ने एक्शन भी लिया है। यहाँ से लड़कियाँ छतरपुर और खजुराहो तक जाती हैं। नंबर नौ पर आता है उज्जैन का सेठी नगर। उज्जैन का सेठी नगर में भी देह व्यापार का धंधा चलता है। यहाँ कुछ एनजीओ द्वारा धांधली कर इसे और बढ़ाने का मामला 2018 में सामने आया था। इसके अलावा शहर के कुछ और स्थान हैं जहाँ ब्रोकर मिल जाते हैं। वहीं नंबर 10 पर आता है कटनी जंक्शन। मध्य प्रदेश के बिजी रेल स्टेशनों में से एक कटनी जंक्शन के बाहर खोजने पर काफ़ी लोग इस कारोबार में लिप्त मिल जाएंगे। हालांकि यहाँ प्रदेश के अन्य फेमस स्थानों जैसा कुछ नहीं है।